राधे राधे, स्वागत है आपका मेरे channel Pinky craft and creation में। तो ये देखिए, आज हम सीखेंगे सूट या ब्लाउज की बाजू का डिज़ाइन। तो यहाँ पे मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है एक बार और एक बार और फोल्ड करेंगे तो हमें इसे फोर फोल्ड करना है, क्योंकि दोनों बाजू हमें एक साथ कटिंग करनी है। तो इस तरह से इसे फोर फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे बाजू की लंबाई में बीस इंच ली है और सत्रह इंच में तैयार रखनी है इसकी लंबाई। तो सत्रह इंच पे निशान लगा लेंगे, तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है जो हमारा फोल्ड करने के काम आएगा डिज़ाइन के। तो इसकी खुली वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। और यहाँ पे हमें बाजू का आर्म होल निकालना है। तो आर्म होल निकालने के लिए चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। चेस्ट हमारा अड़तीस इंच है, तो अड़तीस का फोर्थ पार्ट इस तरह से निकालेंगे। इंची टेप को दो बार इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पहली वाली स्ट्रिप यहाँ से एक से लेके स्टार्टिंग से है। तो यहाँ पे नौ पॉइंट फाइव इंच आया है हमारा, आधा इंच कम करेंगे तो नाइन इंच पे हम हमें आर्म होल की कटिंग करनी है। दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे जो हमारा प्लेट्स बनाने के काम आएगा। तो ये देखिए हमारा नाइन इंच कंप्लीट है यहाँ पे। तो हमें दो इंच एक्स्ट्रा और लेना है क्योंकि डेढ़ इंच हमें मार्जिन के लिए रखना है, तो आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा। ये देखिए, तो थोड़ा सा कपड़ा हमें यहाँ पे जॉइंट करना पड़ेगा, तो इसे कटिंग कर लेंगे और यहाँ से तीन इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच हमारा मार्जिन का है। और यहाँ से नौ इंच पे नौ इंच तक हमें फोल्ड करना है। बीच का सेंटर निकालेंगे, इसी सेंटर से इस तरह से इंची टेप को रखेंगे क्रॉस में और ये आर्म होल की शेप दे देंगे। यहाँ से थोड़ी सी गोलाई में इस तरह से कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग हो गई है हमारी। ये देखिए यहाँ पे हमारी प्लेट आएंगी और इस साइड भी इस तरह से प्लेट आ जाएंगी। तो सबसे पहले हमें जो हमने कपड़ा लिया है इसको जॉइंट करेंगे। आपके पास पूरा कपड़ा है तो पूरा भी ले सकते हैं, इसमें मेरा कम पड़ रहा था इसलिए मैंने ये जॉइंट किया है। तो देखिए सिलने के लिए ये देखिए ये किनारी वाली जो पार्ट है उसको इसके ऊपर रख के और जो बिना किनारी वाला पार्ट है उसको अंदर दबा के इस तरह से सिलाई लगाएंगे तो हमारी जो धागे वगैरह हैं वो निकलेंगे नहीं। और इस तरह से ऊपर से दाब की सिलाई लगा देंगे। तो अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगा दी है। इसी तरह से इस साइड भी दाब की सिलाई लगा देंगे। और अब हमें क्या करना है, यहाँ पे प्लेट्स बनानी है। तो इसके लिए पहले कपड़े को इस तरह से खोलेंगे और यहाँ से हमने जो कपड़ा प्लेट्स के लिए एक्स्ट्रा लिया था वहाँ पे प्लेट इस तरह से सिलाई लगा लेंगे पहले।
और इसको निकालेंगे इस तरह से और इसको धागे को खींच के यहाँ पे इस तरह से प्लेट्स बना देंगे। इसके बाद हमें कपड़े को इस तरह से पलटना है और इसकी उल्टी साइड से रखना है कपड़े को और यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो इस तरह से सिलाई लगा लेंगे थोड़ा थोड़ा फोल्ड करके। और जो कपड़ा हमने यहाँ पे लिया था वहाँ पे निशान को डार्क करेंगे। तो ये देखिए हमारा ये हमने तीन लिया था, तीन इंच। तो सिलाई लगाने के बाद हमारा ये दो इंच टू जो लाइन होती है इतना है। और यहाँ पे इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे यहीं से और पिन लगा लेंगे पहले, जिससे कपड़ा हमारा अच्छे से सिलाई आ जाए फिनिशिंग के साथ। तो ये देखिए हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे एकदम किनारे पे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए आधा इंच इस नीचे की तरफ हमें निशान लगाना है। यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है। इस तरह से सिलाई लगा लेंगे पूरे कपड़े में। और ये देखिए हमारे आधा इंच में हमने सिलाई लगा ली। अब हमें रबड़ लेनी है, Elastic, इसको पिन में डालेंगे इस तरह से और इस के अंदर इसे डाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे Elastic को डाल लिया है इसके अंदर। इसे सेट करेंगे कपड़े को अच्छे से, जितनी हमें तैयार रखनी है। तो ये देखिए हमने, ये देखिए बहुत ही प्यारे सा स्लीव्स अभी से आपको दिख रहा होगा डिज़ाइन इसका। और एक्स्ट्रा Elastic है, इसको कट कर देंगे यहाँ से और इसे और इसे कुर्ती में अटैच कर देंगे। ये मैंने साड़ी में से कुर्ती बनाई थी और इसका कपड़ा शिफॉन का कपड़ा है, तो इसलिए इसकी जो फ्रिल है एकदम फूली फूली आई हुई है। तो ये देखिए हमारा इस तरह से डिज़ाइन बन के तैयार हो गया है। तो गर्मियों में इस तरह की बाजू बहुत ही कंफर्टेबल रहती हैं। कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताना और अगर पसंद आया हो तो लाइक कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।